और ये सेवा करनी है तो उसके पीछे अपनापन है, और अपनापन ही भगवान का रूप है। सारे अध्यात्म को अगर एक शब्द में बताना है तो प्रेम, ऐसा ही बताते हैं। उसके चलते हम प्रेरित होते हैं। मैं एक बहुत बड़े व्यक्ति को मिलने गया, अरबोपति है, सारी दुनिया में नाम है। पहली बार मिलने गया तो उन्होंने अनुमान लगाया संघ वाला मिलने के लिए आ रहा है, वो हिंदू नहीं है, यानी हिंदू जिनको कहते हैं आज दुनिया में वैसे वो नहीं है। तो उनको ये क्यों मेरे पास आ रहा है? तो उन्होंने एक अनुमान लगाया कि इनके बहुत सारे सेवा कार्य वगैरह रहते हैं तो पैसा चाहिए होगा, तो ठीक है, उनका कोई इसको विरोध नहीं है, वो वो बहुत सेवा वो स्वयं करते हैं, इसलिए आने दो। आए, हमारी बात चली, सवा घंटा बात चली। वो राह देख रहे थे, अब मांगेगा अब मांगेगा, लेकिन बात ही नहीं की मैंने कोई। तो उनको लगा कि मुझे संकोच हो रहा है मांगने का, पहली बार मिल रहे तो, तो उन्होंने मुझे ओपनिंग देने के लिए ये कहा कि आपके इतने सारे सेवा कार्य चलते हैं तो उसके फंडिंग की आप क्या व्यवस्था करते हैं? तो मैंने कहा भाई हमारा कार्यकर्ता विचार नहीं करता इसका फंडिंग वगैरह का, हमको सोचना ही पड़ता। हमारे कार्यकर्ता को कहीं अभाव दिखा, दुख दिखा तो वो दौड़ पड़ता है, उसमें जितनी ताकत है उतना करने लगता है। अपना समाज ऐसा है कि प्रामाणिकता से, निस्वार्थ बुद्धि से कोई कुछ अच्छा काम करता है तो उसको किसी बात की कमी नहीं रहने देता, तो इसलिए उसका हम विचार नहीं करते, वो अपने आप हो जाता है। तो फिर उन्होंने सीधा ही मुझे पूछा, फिर आप मुझे मिलने क्यों आए हो? आप हिंदू संगठन करते हैं, मैं हिंदू नहीं हूँ और आपको कुछ मांगना नहीं है। तो मैंने उनको कहा कि देखिए, वो समय ऐसा था, अपने समाज में एक निराशा व्याप्त थी। मैं कहा कि आप एक अच्छे व्यक्ति इसलिए प्रसिद्ध हो और बहुत सेवा वगैरह भी करते हो, आप समाज में आपके प्रति एक आस्था है, विश्वास है, तो आप ये करते समय साथ साथ ये भी कहते जाओ कि भाई अपने देश में बहुत बुरा हो रहा है, बहुत बुरा हो रहा है, सब डूब जाएगा, अब ये सुधरने वाला नहीं। ऐसी जो भावना है वो गलत भावना है, क्योंकि जितना बुरा हो रहा है उससे चालीस गुना ज़्यादा अच्छा हो रहा है। मैं सारे देश में घूमता हूँ, मैं देखता हूँ, आप भी अनुभव करते ही होंगे क्योंकि आप जाते हैं समाज में सेवा करने के लिए। ये बात आप लोगों को बताओ, क्योंकि समाज का हौसला रहना चाहिए। समाज का हौसला टूट गया तो कोई कुछ नहीं कर सकता।
समाज अगर खड़ा है तो फिर भगवान सहायक होते। भगवान का भी ऐसा है ना, जब तक और पांडव अपने शस्त्र ऊपर से निकालकर लड़ने के लिए खड़े नहीं हुए तब तक भगवान ने कुछ नहीं किया। भगवान की ताकत तो है ना, थोड़ी अपनी भ्रुकुटी को टेढ़ा कर दे तो सारे दुष्ट भस्म हो जाए दुनिया के, लेकिन भगवान ऐसा करते नहीं। कोई खड़ा हो जाता है सत्य के पक्ष में, सज्जनता के पक्ष में, प्रेम के पक्ष में, तो उसको बल देने का काम भगवान करते, उसके हाथ से करवाते हैं। पांडव खड़े हो गए और लड़ना उनको ही पड़ा, भगवान ने केवल रथ चलाया उनका। इसलिए समाज खड़ा करना यह महत्व की बात रहती।